तो स्टार्ट करते हैं आज का टॉपिक इलेक्ट्रोस्टाटिक सील्ड इलेक्ट्रोस्टाटिक सील्ड इलेक्ट्रोस्टाटिक फोर्स से ही बना हुए और इलेक्ट्रोस्टाटिक सील्ड क्या है Electrostatic field है कि एक charge के आसपास एक ऐसी जगा Space, sealed, जगा जहां पर कोई और charge अगर रखा जाए तो दोनों charges आपस में force of attraction या repulsion experience कर सकें तो अगर वो कर सक रहे हैं तो हम बोलते हैं कि इस case में किसमें present है charge? Electric field के अंदर present है मैं आपको इसको example के साथ समझाता हूँ For example, आपके पास जैसे कोई भी एक charge है मान लो, आपके पास कोई Q charge है ठीक है, आपके पास कोई Q charge है और मुझे पता है, इस Q के आसपास ये जगा, जिसके बीच में अगर मैं कोई और charge रखूँ चाहे यहां रखूँ, चाहे यहां रखूँ चाहे यहां रखूँ, कहीं भी रखूँ तो ये charge, ये charge इसको या तो अट्रैक करेगा या रिपेल करेगा, डिपेंडिंग की नेचर के है तो कहीं भी रखो कोई भी charge तो ये charges आपस में अट्रैक्टिए रिपेल करेंगे तो हम बोलते हैं कि ये जो q dash, q double dash, q triple dash ये जो charges हैं वो इस q charge के field के अंदर प्रेजेंट है और कौनसे field में प्रेजेंट है? electric field में प्रेजेंट है तो इसका मतलब कि ये q charge का इतना influence है इस जगा में कि किसी भी और charge या और पड़ेवए charge को अट्रैक्टिए रिपेल कर सकता है तो ये इसके field में प्रेजेंट है, ये इसका electric field है field जगा है अब जैसे ये example और example देता हूँ जैसे gravitational field अर्थ के आसपास ऐसा ऐसी जगा जहां पर कोई आप पत्थर या कोई भी प्लानेट या कुछ भी रखेंगे, कोई मास रखेंगे तो अर्थ उसे खींच पाई तो हम बोलते हैं, तो gravitational field के अंदर है या gravitational pull के अंदर है ऐसे गो सकते हैं तो ग्राविटेशनल फील्ड के अंदर है. तो ग्राविटेशनल फील्ड क्या हुआ? अर्थ के आसपास ऐसी स्पेस जहां पर कोई और मास रखा जाये तो अर्थ उसे खींच सकती है. तो हम बोलते हैं ग्राविटेशनल फील्ड में प्रेजेन्ट है. तो clear है यहां तक, field फिर्टेशिर फिर्टी असडिक, electrostatic field है यह एलेक्रिक field है अब electric field को measure भी किया जा सकता है अब electric field को कैसे measure करेंगे, suppose करो आपके पास कोई q-charge है इस q-charge के आसपास यह इसका electric field है हाँ अगर आप कोगे कि चार्ज यहां पर पढ़ा हुआ है, इसके लेक्रिक फिल्ड के बहर पढ़ा हुआ है, तो यह क्यू चार्ज इसे अपनी तरफ अट्रैक्टर रिपेल नहीं कर पाएगा, यह फिर फिल्ड से बार नेकल गया, तो यह पॉइंट क्लिर है यहां तक, तो ऐसे ही है ना, तो यह चार्ज यहां पर इसे जादा फोर्स अफ अट्रैक्शन लगाएगा, यह चार्ज यहां पर इसे थोड़ी कम फोर्स अट्रैक्शन लगाएगा, क्योंकि जितनी दूर जाओगे क्यू चार्ज से, तो फोर्स अट्रैक्शन उतनी कम होती जाएगी, ऐ तो इसका मतलब कि किसी भी electric field के अंदर, इस जड़ा के अंदर, हम electric field को measure कर सकते हैं, जिसको बोलते हैं, strength, strength of electric field, strength of electric field, या फिर जिसको बोलते हैं, electric, electric field intensity, अगर आपको याद होगा, तो gravitation के अंदर टर्म यूज करते थे, gravitational field intensity, जिसको E से शायद रिप्रेजेंट करते हैं, अगर आपको याद हो, E से, कई लोग I से रिप्रेजेंट करते हैं, या E है या I है, कुछ ऐसे, तो इसको strength of electric field बोलते हैं, तो जितना charge के पास रहेंगे, strength उतनी, strong रहेंगी, जितना दूर जाएंगे, electric field की strength कम, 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 और फिर क होता जाता है, weak होता जाता है, weak, और फिर infinite distance पर क्या होता है, zero होता है, तो electrostatic के अंदर भी save है, तो Q charge के जितनी पास रहेंगे, strength of electric field की strong रहेंगी, दूर जाओगे, तो weak होते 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 क्या होते क्या होते जाएगी, एक दब, zero होते होते हैं, तो point क्लिए रहेंगे, good out इस में, तो इसका मतलब की electric field तो एक space है, एक जगह है, electric field की strength का मतलब की कितनी strongly कोई charge दूसरे charge को attract कर रहें, तो इस जगा पर strength कुछ और है, यहां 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 कुछ और है, तो हर point पर differ करेगी, तो हम क्या करत हम electric field की strength को measure करते हैं तो electric field मैंने कहा कि strong है, weak है, weak है अब मेरी beauty ये बंती है कि मैं आपको ये बताओ कि उसकी weak, strong की वज़ाए number बताओ कि exactly number में वो value है कितनी अगर मैं गता हो strong है तो कितनी value electric field की weak है तो कितनी weak है तो उसकी value क्या होगी ये मुझे बता रहा है हाँ ये जिरूर बता सकता हूँ जब यहाँ पर आजाओगे तो electric field strength क्या हो जाएग एगदम zero, तो e की value क्या हो जाएगी zero तो electric field की strength को measure करने का symbol क्या रहता है e, तो e से क्या measure करते है electric field की value को measure करते है electric field की strength को measure करते है strength को physics में इंटेंसिटी भी बोलते हैं, तो इलेक्रिक फिल्ड इंटेंसिटी, इलेक्रिक फिल्ड स्ट्रेंथ, इलेक्रिक फिल्ड की वैल्यू, या कभी-कभी सिंपल, इलेक्रिक फिल्ड कितना है, एक ही बात है, तो इलेक्रिक फिल्ड वैसे तो जगा होती है, वर बुक्स बोलती है कि field की strength कितनी है, field की intensity कितनी है, field कितनी है, field कितनी है, field तो जगा होती है, और चलता है, मैं बोनुगा electric field कितनी है, आप E बता देना मुझे कितनी है, तो strength कुछ रहा हूँ, तो clear है आतल, अब इसको measure करने का तरीका क्या है, electric field की strength किसी भी point पर अगर आपको निकालने है, तो उसको measure करने का तरीका क्या है, इसको एक बार देख लेते हैं, तो जैसे अगर आपके पास कोई charge है, Q charge है, ठीक है, इस Q charge से दूर, R distance दूर, एक point है, एक point है, इस point पर आपको measure करना है कि electric field की strength क्या होगी, तो point clear है यहां तक, तो Q charge से दूर, इस point पर electric field की strength क्या होगी, आपको measure करना है, put out इसमें, ठीक है, आपको करें start, तो यहां पर electric field लगा कौन रहा है, कौन लगा रहा है, Q charge लगा रहा है, obviously कोई तो, अगर मैं कहूँ, यहां पर gravitational field है, कौन लगा रहा है, अर्थ लगा रहा है, तो यहां पर field क् Q लगा रहा है, हम किसका field की strength measure करने जा रहे है, Q की field की strength measure करने जा रहे है, अर्थ का gravitational field यहां पर बहुत strong है, क्या वो डिपेंड करता है, मेरा मास कितने है, या इस pen का मास कितने है, या आपका मास कितने है, नहीं, आपका मास जादा होगा तो अर्थ field जगा लगाएगी, आ फील्ड निकालने का gm by r square, gm1, m2 by r square नहीं था, तो force होती है, gm by r square, मतलब, जो फील्ड लगाता है, जो जैसे अर्थ फील्ड लगाती है, तो अर्थ के मास पे फील्ड करता है, क्योंकि अर्थ बहुत बढ़ी है, तो अर्थ बहुत दूर तक अप में फील्ड की स्टेंथ क वहाँ पे कितना चार्ज पड़ा हुए है, वो मेंटर नहीं करता, क्योंकि फील्ड किसका study किया जा रहे है, क्यों का, तो फील्ड के फॉर्मुले में, ए के फॉर्मुले में, कौन अपना रोल प्ले करेगा, क्यों करेगा, क्या यह पॉइंट दिया रहे है आतर, तो कैसे निकलेगा, देखो, ऐसे निकलेगा, कि अगर मुझे यहाँ पर E निकालना है, तो मैं यहाँ पर इमेजन करता हूँ, कि यहाँ पर कोई चार्ज पड़ा हुए, यहाँ पर इमेजन करता हूँ, पड़ा नहीं हुआ, जस्त इमेजन कर रहा हूँ, कि यहाँ पर चार्ज जो एक्सेरिमेंट करने की काम आता है, कहीं आप कहोगे कि फिर तो ये बात होगी कि इसका फिल्ड निकालों कि इसका फिल्ड निकालों कि इसका फिल्ड में निकालों कि इसका ये फिल्ड में कॉंटरिब्यूट निकरता, ये एक इमेजनरी चार्ज है, इसका फिल्ड में तो मुझे फिल्ड की विलू यहां पर निकालनी है तो मैंने आपर टेस्ट चार्ज दख रहेने हैं, फिर क्या करने है टेस्ट चार्ज का, तो E निकालने का तरीका, अगर आपको इस पॉइंट पर E निकालने हैं, पैली बात E is a vector quantity, जैसे force एक रेक्टर है, E भी एक रेक्ट divide, तो force को charge, टेस्ट चार्ज से divide करेंगे, तो E की value आएगी, देखो कैसे, force का magnitude क्या होता है, 1 by 4 pi epsilon 0, q into q 0 divided by r square, divided by क्या आएगा, q 0, तो q 0 से q 0 क्या हो गया, cancer, तो answer क्या आएगा, 1 by 4 pi epsilon 0, q divided by r square, तो आपने चीज नोट की, मैंने कुछ time के लिए q 0 लिया, लेकिन उसको सिरफ use किया और फिर automatically वो अपने formula से क्या हो गया, हट गया, तो E की जो value है, जो E की value है, तो वो E की value में कौन अपना role play कर रहा है, सिरफ charge q जिसने की field लगाया, किसने field लगाया, क्यों ने field लगाया, तो इस formula में, E के formula में, टेस charge, वो ही अपना role play नहीं कर रहा है, तो q 0 तो सिरफ imaginary test charge है, इसका कोई लेना देना नहीं है, इसकी value से, तो E जहां पर भी निकालना है, rule number one, जहां पर भी E निकालना है, right, तो वहां पर, जहां पर आपने E निकालना है, तो वहां पर आपने test charge क्या imagine करना है, q 0, जैसे अगर q charge है, आपको A distance पर क्या निकालना है, E निकालना है, तो आप imagine करेंगे, please, imagine करेंगे, है नहीं, एक test charge, कितना q 0, और फिर यहां पर E निकालने का तरीका क्या बताया, force को इस test charge से डिवाइड कर देंगे, और मैंने बताया कि 1 by 4 pi epsilon 0, q into q 0 by r square को test charge से cancel करेंगे, तो क्या हैग 1 by 4 pi epsilon 0, q by r square, तो यह formula बनेगा, E निकालनेगा, बहुत लोग कहते हैं, फिर फाइदा क्या हुआ, परिट q 0 ले लिया, फिर कहा नहीं नहीं, वो तो इमेजररी है, सिर कहा कि नहीं नहीं, वो इमें कॉंट्रिबूट भी नहीं करेगा, कुछ नहीं करेगा, कुछ नहीं करे हैं, क्योंकि E जो है, E जो है, जो electric field है, वो force नहीं है, वो क्या है, force per unit charge है, definition of E जो है, E की जो definition है, वो क्या है, force per unit charge, तो इस लिए test charge का लगना जरूरी है, क्योंकि मैं इसको force नहीं बोल सकता, इसको क्या बोलना पड़ेगा, force per unit charge, इसके units क्या होंगे, E क, E क, force का क्या होता है, न्यूटन, चाल्स का क्या होता है, उलम, तो न्यूटन पर उलम, क्या यह पॉइंट क्लियर है यहां तक, कुछ डाउट इस में, ठीक है यहां तक, अब आपकोगे कि यह complicated है, अब मैंको पसंद नहीं आया, मैंको पसंद आपको एक नई definition सी खाता हूँ, जो मैं यूज करूँगा पोरे chapter में, बहुत असान है, और हर कोई यूज करेगा मुझे इतना महलूब है, क्या, हम क्या करेंगे, अगर यह क्यो चार्ज है और मुझे R distance दूर, यहां पर अगर मुझे E निकालना है, तो मैं Q0 निलूँगा मैं टेस्ट चार्ज पते क्या लूँगा, यूनिट पॉस्टिव चार्ज, तो मैं Q0, imaginary charge, Q0 निलूँगा, मैं क्या लूँगा, प्लस वन, जहां पी E निकालना है, वहाँ चार्ज क्या एजूम कर लूँगा, प्लस वन, उचे Q0 तो करी रहे थे, मेरे काई पे प्लस वन कर तो प्लस वन कितनी फोर्स लगाई, 1 by 4 by epsilon not Q divided by, भी आपस यही फॉमुला है, E का मेरे क्यां से ड़न, कुछ करने ही निया, Q 0 लागे Q 0 काट में जहे हुआ एज चाहिए आड प्लस वन ही लग दो, तो प्लस वन हे लग लगई 1 by 4 by epsilon not Q by r2, क्योंकि प्लस वन लखने का मोट क्योंकि एक फॉर्मुल में क्यों ही आना चाहिए यहां का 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 चाहिए कि इनके बीच में जो force है, 1 by 4 by epsilon 0, q, q0 by क्या है? r square है, ठीक है? ये force किस पे लगी? q0 पे लगी? q0 पे कितनी force लगी? इतनी force लगी? अगर q0 की जगा unit charge होता, तो कितनी force लगती? 1 by 4 by epsilon 0, q, q0 by r square को किस से डिवाइडी करता? यूनिट पॉजिटिव चार्ज पे यही force सकती ही, यूनिट ने में ऐसा लगा है, कुछ भी नहीं किया, q0 पे अगर यह force लगी, तो q0 की जगा unit positive charge होता, तो यही force सकती ही, तो यह तो वही definition हो गई न, force divided by charge, तो एक ही बात है, कि अगर ऐसे करने, ऐसे कर लो, कि अगर q0 charge है, तो force क्या लगी? f, अगर unit positive charge है, तो force क्या लगी? f divided by q0, तो basically मैं पूरी definition से एक ही चीज़ सी खा रहा हूँ आपको बस एक line, आपको सिर्फ यह समझ में आना चाहिए, कि electric field intensity का मतलब force नहीं है, force experienced by a unit positive charge है, बस क्या यह बात समझ में आती है, चाहे वो इस method से आए, चाहे वो सीधा plus one करके आए, कैसे भी आए, तो electric field intensity की definition क्या है? it is the force experienced by a unit positive charge, done, तो कुल मिलाके मेरे हिसाब से आपको सिर्फ तीनी चीज़े आनी चाहिए, बस, जितना lecture मैंने दिया सब भूल जाओ, पहली चीज यह आनी चाहिए, जितना मैंने दिया उसमें से तीन चीज़े निकालेंगे, तो अगर यह Q charge है, और कोई मुझे कहे, कि R distance पे E निकालो, तो method number one, मैं वहाँ पर imaginary charge क्या लूँगा Q naught, तो मैं आहाँ पर force की जगा लूँगा, 1 by 4 pi epsilon naught, Q Q naught by R square को Q naught से divide करके यह answer, कोई यह नहीं आर्थ करना चाहता, कोई बात नहीं, जैसे में यही तरह मैंने नहीं आर्थ किया हुआ है, मैंने ऐसे किया हुआ है, अगर Q charge है, R distance पे मुझे E निकालना है, तो मैं क्या imagine करूँगा, वहाँ पर कितना charge पड़ा हुआ है, plus 1, मुझे सबसे बढ़िया लगता है, Q no to chakr ही नहीं है, तो मैं अपने मन में force निकाल दूँगा, कि प्लस 1 पे कितनी force लगी, यह force लगी, यही क्या होगा मेरा E, दूसरा point भी clear है, ठीक यहां तक, दो definition में से, जो आपको पसंद है, आप use करें, में को यह पसंद है में यह यूज करूँगा, तो यह का यूनिट्स भी याद होने चाहिए, यह के यूनिट्स क्या होगे बताओ, न्यूटन पर कूलम, बस, यह तीन चीज़ें क्लियर है, ठीक है यहां तक, इतना ही आना चाहिए आपको, अगर कुछ भी भी पता ना, मुझे भी समझाया क्या होगा, तो इतना दो पता लग रहा होगा, वह E का फॉर्मूला क्या है, बाइ फॉर्मूला क्या है, चलो, तब भी काम चल जाएगा, दन, तो इससे अपान क्या होगा, तीक हो गए आतर, अब पॉइंट ही है कि इसको यूज कैसे करने, और इसको अपलाई कैसे करने, नुमेरिकल्स के अंदर, ये इंपोर्टेंट है, इसको देखते हैं, तो इसके लिए काम करते हैं, अन्लें वे लोगों सम्झ में आ रहा हैं? याज ठीक है, तो इसको एक बार देखते हैं इसमें, सबसे पहले आपकी हैंड़ेंट शीट नंबर, आपकी बुकलेट के अंदर, शीट नंबर कै ये? 5, शीट नंबर 5 उपर NCRT लिखा होगा, तो याने कि ये लेक्चर आज फिर से, तो आपने देखा एक चीज, पहला लेक्चर, NCRT, बी चैटर का, तो आपने असान लग रहा है, और फॉम्ला ही तो है, फिर दूसरा लेक्चर, NCRT निमेरिकल, आपो के हाँ, ये भी ठीक लग रहा है, ओके ठीक है, तो तीसा लेक्चर खोड़ा सा, एक लेवल अबजेक्टिव, चौथा लेक्चर, एक लेवल और अबजेक्टिव, फिर बापेस NCRT, तो आपने फॉम्मेट देखा, कि किस तरीके से, इस तरीके से, उपर उपर जाते जा रहे हैं, तो हर चैटर के अंदर इस तरीके से, आपका लेवल जो है, इंक्रीज होना, स्टार्ट हो जाएगा, तो एलेक्टर स्टाटिक फील्ड से शुरू करते हैं, एलेक्टर स्टाटिक फील्ड के अंदर, इस दिफाइन अजे, क्या, स्पेस अरॉंड द चार्ज, चार्ज के आस पास एक स्पेस है, उलेक्टरिक स्टेंश्टी, या उलेक्टरिक स्टेंथ एक इह बात है, कैसे रिप्रेज़ेंट करना है भाई अटर, ई वेक्टर, ये अगर कोई पॉइंट चार्ज है, जहों मैने बड़ी बॉड़ी बना दी वैसे, इटसे पॉैंट चार्ज, प्लीज, Coulomb law point charge के लिए valid है E का formula भी point charge के लिए valid है E का formula भी body के लिए valid नहीं है तो ये point charge ही लेके चलें मैंने बड़ा बना दिया तो अगर ये कोई point charge है Q और मुझे यहाँ पर E निकालने है तो पहला method क्या सिखाया था कि यहाँ पर formula लगेगा force upon test charge Q 0 लगा दिया तो इसमें E का formula जो NCRT की किताब में को लिखती है E vector is equal to limit of limit यह अगर आपको calculus यादो पहला lecture मेरा limit delta x calculus जिरो नहीं किया हुआ है वहाँ मैं एक पर सा introduction देता हूँ अभी एक line में आपको बता दूँँगा जम नहीं सोना हुआ limit force और Q 0 का मतलब होता है कि जब यह Q 0 की limit 0 approach it is not equal to 0 it is approaching to 0 maths में इसका मतलब होता है it is a point charge Q 0 की value is very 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 small approaching to 0 Q 0 dash 0 का मतलब almost ना बराबर ना नहीं 0 नहीं बोलना 0.0001 क्यों ताकि यह अपना कोई ना लगाए क्योंकि हम किसका field study करने है Q का अगर Q 0 हम बढ़ा ले लेंगे तो फिर अपना field भी लगाएगा फिर इसका field में गड़ड हो जाएगी study करने में तो इसलिए Q 0 को क्या रखना पड़त बहुत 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 चोटा तो मैंस में क्या लिखा जाता है कि फोर्स अपन चार्ज विर लिमिट Q 0 अप्रोच इस तू C यह तर्म यह तरीक यह लिखनेगा मैंस में क्लियर है यह पस पता ही होना चाहिए यह तना यूज में होता सो लिख भी दिया वैसे Q 0 do not contribute in E vector यूनिट के यह E के force upon charge Newton per Coulomb E निकालने का तरीका Q charge है R distance पर E निकालना है imaginary test charge Q 0 force by Q 0 force Q 0 cancel E का formula E के formula में यहां पर कौन contribute कर रहा है सिरफ Q E is due to charge Q and Q 0 do not contribute in E Q 0 is a test charge clear है यहां तर next method number 2 जहां पर आपको E निकालना है plus 1 force experience by unit positive charge तो सीजा formula लिख दिया Q by R square तो सा जो में एक्स्प्रेइन किया साल ही दिया कोई doubt इसमें ठीक क्योंकि E force upon charge है तो जो direction F की होगी वही direction E की होगी तो अगर force attractive है तो E भी attractive है force repulsive है तो E भी repulsive है तो same direction होगी next superposition principle मुझी तो effort करना ही ना इस chapter में क्या effort है मेरा कोई effort नहीं है क्योंकि मैं अपना effort तो कर आया हूँ तो इसके अंदर आपको भी कोई जादा effort करना नहीं है सूपर पॉजिशन पर उसके आपको आता है तो question है पांच कूलम का charge है point charge इस पर काम करेंगे point charges पर ही काम होना है इस chapter में आप कहेंगे अगर shell, ring, disk आगी तो कोई टेंशन नहीं फिर एक महिना करना क्या है एक महिना से अब E तो study करना है C chapter आपको B chapter आपको point charge सिखाएगा C chapter आपको non point charges पर E कैसे निकलता है वो सिखाएगा तो अभी हम point charge पर काम कर रहे है फिर shell आएगा, sphere आएगा उसके लिए C chapter काम करेगा तो अभी relax point charge पर काम कर रहे है पांच कूलम का charge है एक मीटर दूर E निकालना है यह question है जहाँ E निकालना है वहाँ चार्ज प्लस 1 रखेंगे clear है यहां तक? कुड आउट इसमे जहाँ E निकालना है वहाँ पर चार्ज क्या रखा जाएगा प्लस 1 कुड आउट इसमे रख दिया next point direction भी सासा discuss कर लो एक बाद बताओ यह positive charge इस positive को अपने से दूर क्या करेगा उदर लगाएगा तो force की direction का है repulsive तो जो direction force की वही direction E की तो force repulsive है तो E repulsive है तो अच्छ है ना force की direction निकालना है तो E direction भी आगी clear है तो E repulsive right की तरफ E की direction होगी value क्या होगी 1 by 4 pi epsilon 0 5 divided by 1 square, done इसे एसान chapter क्या होगा A chapter से भी एसान निकला है तो A chapter में तो फिर भी में तो दीरी कराना पड़ा था यह तो एको repel कर रहा है इसमें तो आपको खुदी पता लग रहा है की यह charge इसे repel करेगा और formula आपने हाथ कर लिया चलो फिर करते हैं जैसे suppose minus of जैसे suppose minus 3 coulm charge है minus 3 coulm की वज़े से यह पर E निकाल ले rule number 1 जहाँ E निकाल ले वहाँ कौन सा charge रखा जाएगा imaginary 1 में plus 1 रख दिया minus charge इस plus 1 को अपनी तरफ क्या करेगा attract करेगा तो force की direction कहा है इस तरफ E की direction भी कहा है इसी तरफ done E की direction समझ में आ गई okay done E की value E की value में 1 by 4 pi epsilon naught 3 divided by 1 square यह समझ में आप क्यूं क्यूं force में क्या निकालते थे magnitude E में भी क्या निकालेंगे direction minus लेंगी नि तो अगर हम formula लेंगे किसका अगर हम formula लेंगे इसमें force का simple अगर पूछूं कि force की value क्या होगी तो force के अंदर sign लेते ही नहीं तो जैसे force के अंदर चार्ज का sign लेते ऐसी E के अंदर भी sign नहीं लेंगे only magnitude तो minus sign क्या करेगा attraction या repulsion शो करेगा क्या point क्लियर यहां तो यह समिझ में आर है कि इसकी वज़े से E attractive और magnitude तो अपको पते ही है Qy as-where निकालना आर है E Vector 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 तब डालना होता है जब मैं Vector Form अभी करवा हूँगा यह सिर्फ निकालना सिखा रहा हूँ अब Vector अरो बोल रहे हूँ ना It's a Vector लेकिन जब सर पर अरो लग जाता है ना तो इसका मतलब होता है वेल्यू बटाओ पर टाक्शन भी बताओ तो उसमें i-cap, j-cap लिखना पड़ेगा फिर मेरे को तो मैं सिर्फ वेल्यू निकालना सिखा रहा हूँ अभी मैं डाक्शन की बात नहीं कर रहा हूँ डाक्शन में सिर्फ यह वेक्टर से शो कर रहा हूँ इसकी डाक्शन है पस ठीक आठ कूलम चार्ज है चार कूलम चार्ज है लो दो चार्जेस हैं दो चार्जेस की वज़े से यहां पे e निकालो कहां पर 1 meter इससे 1 meter इससे 3 meter तो e निकालने यह देखो जहां पे e निकालने हैं अपने मन में क्या imagine करना है वहां पर चार्ज कितना पड़ा हुआ है unit positive कितना plus one put out इसमें तो यहां पर plus one रद दिया और यह तो force की problem बन गई e is a vector force is a vector तो अबर मैं यह कहूं कि यहां पर e निकालने हैं तो कौन लगाएगा e अच्छा कौन लगाएगा इसके ओपर force आसपर उसके charges कौन कौन charges है 8 coulm and 4 coulm यह दोनों force लगाएगे यह दोनों ही यहां पर e लगाएगे तो कैसे 8 coulm इसे क्या करेगा attract repel तो क्या मैं यह बोल सकता हूं 8 coulm ने plus one को क्या किया repel अब हम force नहीं बोलेंगे क्योंकि यहां plus unit positive है तो यह यहां पर क्या लगाएगा e लगाएगा जिसकी value क्या होगी 1 by 4 pi epsilon 8 divided by 1 square क्या step clear है यहां तक ठीक है यहां तक अच्छ अब यह बता हो 4 coulm 1 coulm को क्या करेगा कि इदर करेगा इदर पहल करेगा ना इदर तो e कितनी लगाएगा अब force नहीं e की problem है तो e लगाएगा e लगाएगा 1 by 4 pi epsilon 0 4 divided by 3 square आपको यह feeling तो नहीं आ रही है तो पिछा chapter ही चल पड़ा फिर से आपको सही आ रही है पिछला चैप्टर चल पड़ा पिछले चैप्टर में उल्टा यहाँ 10 coulm 5 coulm में कुछ भी ले रहता था इसमें तो पक्का ही 1 coulm है जहां पर e नहीं काला है आपर 1 coulm है तो इसका मतलब कि 8 coulm ने यहां पर e लगाया 4 coulm ने यहां पर e लगाया 2 vectors are acting in opposite direction तो net e क्या होगा बड़ी value में से छोटी value को minus सब में आ रहा है यहां था सेम ही तो है force की तरह तो यह तो उल्टा अच्छ है अगले test की प्रप्रेशन हो रही है इसे तो कुछन डालने में ने next test में यह लोग तो प्रप्रशन लगा के पिखाओ और बड़ी है यह देखो तो 8 coulm ने प्लस 1 को रपैल किया 4 coulm ने प्लस 1 को रपैल किया कौन बड़ा इसमें से 8 बड़ा और यहली term चोटी तो बड़ी value में से चोटी value को क्या कर देना है minus कर दिया common आ गया 9 into 10 की पापर 9 पूट करें आपर answer newton per coulm and net क्यूंकि जो direction है क्यूंकि इसके अंदर e1 बड़ा है और इसमें e2 छोट है तो net e जो आएगा वो कहाँएगा towards right आएगा right का मतलब along q2 की तरफ तो end में लिग देना net e कहाँपर आएगा cute online वालों क्लियर है Samia Rohan Rohan clear yes sir okay okay फिर देखते है minus 3 coulm और 5 coulm question है e निकालो कहाँ पे यहाँ पे rule number one जहाँ e निकालना है वहाँ पर charge क्या लेना imaginary plus one net e निकालना है कौन लगाएगा यहाँ पर e एक लगाएगा minus 3 coulm और एक charge कौन लगाएगा 5 coulm 5 coulm plus one को अपने से दूर क्या करेगा repel ठीक है तो जहाँ पर e निकालना है सारे वेक्टर यहें पर बनेंगे तो 5 coulm ने प्लस one को repel किया कितनी e की वेल्यू से 1 by 4 by epsilon 0 3 divided by 1 square तो magnitude क्या होगा 3 divided by 1 square तो क्या point क्लियर है यहां तक put out this sign नहीं लेना इसकी value में sign नहीं लेना only magnitude जैसे force की problem करते थे तो क्लियर है यहां तक दोनो e तो net e क्या होगा इन दोनों को add करते हैं तो add करते हैं add करके units newton पर पूलम लगाते हैं और net direction left की तरफ आती है या तो left लिख दो या along q1 लिख दो एक ही बात है को doubt इसमें समय रहा है कि net e कैसे निकलेगा इसमें ठीक जैसे जैसे नहीं या आपी का question है करो copy के अदर solve करो e निकाल लें net e इस point point पर निकाल लें कर दो जयसे मुआ है झाल झाल मुआ है झाल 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 देखो इस में इस question को करने के लिए आपको क्या करना है देखो सबसे पहला point जहां पर E निकालना है आपने या लिया प्लस वन प्लस वन लिया इस माइनस ने इस प्लस वन को अपनी तरफ क्या किया attract तो E की value कितनी लगाएगा ये 1 by 4 pi epsilon not magnitude only 5 का square ठीक है ठीक है ठीक है फिर ये माइनस 7 इस प्लस वन को अपनी तरफ क्या करेगा attract तो E क्या लगाएगा 1 by 4 pi epsilon not magnitude divided by 5 square clear है तो दोनों vectors are acting in opposite direction तो net E की value क्या होगी यहाँ पे बड़ी value में से छोटी value को क्या कर देना है minus तो E2 बड़ा है E1 चोटा है तो answer आएगा 1 by 4 pi epsilon not 7 divided by 5 square minus 3 divided by इसको solve कर लेना Newton पर Coulomb क्योंकि net answer right की तरफ है तो लिख देना towards right जो net E की value है वो कहाँ पर है towards right तो point clear है आँ तक online मा लोगो clear है ठीक है तो point focus on में आ रहा है right next है आप इस question में E निकाल के दिखाएं प्लीज इस question के अंदर net E निकालने आपको करें जड़ा solve force के अंदर भी ऐसी problem की थी try करें कॉंपोनेंट्स परेंगे इसमें हां E मनाएंगे टेड़े तो components परेंगे E cos theta E sin theta force के अंदर भी किया थैसा ट्राइ करो कोई बात नी आप step by step करो जहां E निकालने है आप प्लस न रखो फिर देखो कि कौन किसे रिपेल करेंगा और कौन अट्रैट करेंगा उसके साब से करो try करो और में जच वाद करो अगरायगे प्poseogen करते एक डेक रम मैं आप करिंगे डिमार देखो गًटिवेंरं ने हां कि कर देखो कि पमाद प्लीब के आ माद वप माद कि बख़र कर दो कि आपान पीरोवाब कर पज़ तो आपने इसमें क्या किया अपने रूल से चलो प्लीज कुछ भी मित करो अपना रूल बनाओ तो E vector या एक E इस तरह आ गया, right? straight line A वैसे ही तो E की value क्या होगी? 1 by 4 pi epsilon 0 5 divided by यह 4 है यह 3 है तो यह 5 meter है, divided by 5 square क्या step clear है पहला? तो 5 ने प्लस 1 को क्या किया? रिपेल किया, right? इस 5 ने भी प्लस 1 को क्या किया? रिपेल किया, कुछ ऐसे तो same value, same क्योंकि यह भी 5 है, वो भी 5 है तो यह E तो यह भी E ही बनेगा put out इसमे point clear है आ तक तो इसके अंदर 5, 5, 3, 3, 4, okay देखो, इसमें question कुछ इस फॉर में है, यह ज्यादा बेटर रहेगा मेरे लिए तो यह पर एक कितनी वेल्यू है? 5 कूलम, यह कितना है? 5 कूलम, यह कितना है? 4 मीटर, यह यह 4 है? 3 है, 3 है क्या, अच्छा 3 है, okay कोई बात नहीं, फिर ले जाते हैं तो इसमें यह जो है, यह 3 मीटर 3 मीटर और 5 कूलम, ठीक है? और यह कितना है? 4 मीटर, ठीक है? 3 मीटर, जहां यह नहिकाल है, वह 플स 1 तो मैं, यह कहरा था कि इस 5 कूलम ने, इस प्लस 1 को क्या किया? रिपेल किया ठीक होगा? इस 5 कूलम ने, प्लस 1 को क्या किया? रिपेल किया यह भी 工mont क्लियर है? ठीक है? तो E की जो value है यह E लगाएगा ये भी e लगाएगा और e की value दोनों की exactly same होगी 1 by 4 pi epsilon 0 5 divided by 5 का square क्योंकि ये भी 5 meter है ये भी 5 meter है right clear है अब एक काम करते हैं इसमें इसमें जैसे ये y-axis है ठीक है and इसमें let us suppose ये x-axis है x-axis है ठीक तो इसके अंदर हम imagine करते हैं कि suppose करो ये जो angle है ये कितना है थीटा ये भी कितना है थीटा clear है तो अगर ये थीट है तो ऐसा करें इसमें ये जो value है चाहे तो ये ले लो कोई दिक्कत नहीं ये भी कितना है थीटा by alternate angle नहीं तो ऐसा भी कर सकते हो ये थीटा तो ये थीटा भी हो जाएगा because of corresponding चलेगा ऐसी ये थीटा तो ये भी क्या हो जाएगा थीटा ये भी क्लियर है कैसे मिरजी कर लो max है इस e के तो component बनेंगे पहला component e cos थीटा और दूसरा component e sin थीटा similarly इस e के भी दो component बनेंगे e cos थीटा इस तरफ e sin थीटा ये component इस component को क्या कर गया cancel तो net जो e की value है वो क्या आएगी 2e sin थीटा तो 2 in 2 e की value 1 by 4 pi epsilon not 5 divided by 5 square into sin थीटा किसी मलगी triangle से ले लो क्या आएगा 4 divided by 5 तो 4 divided by 5 newton per coulomb and direction कहां पर है upwards answer तो points अब को समझ आ रहे है question कैसे करना है clear है ठीक पर से इसने से रिपैल किया इसने से रिपैल किया ये theta theta corresponding theta theta corresponding e का पहला component e cos theta e sin theta इसका e cos theta e sin theta cos cos cancel to e sin theta e तो पता ही था sin theta triangle से पुट कर ली answer तो अब point समझ में आ रहे है सबको तो ये तो बिल्कुल force की copy है force में तो 2 charge थे इसमें तो charge भी a की है एक दूसरा तो ही plus 1 तो 4 से भी easy है तो point समझ में आ रहे है यहां तक ठीक okay e निकालो इस question में e निकालो जहां e निकालना है plus 1 बनाव, plus 1 रखो, vector draw करो net e निकालो झालो झालो Tell estás well on झाल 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 ठीक है और उसी तरीके से प्लस इस प्लस क्योंकि ये पॉजिटिव उस पॉजिटिव पे लगाएगा तो प्लस प्लस को क्या करेगा रिपेल तो ए की वेल्यू क्या होगी एक वेल्यू क्या होगी बड़े में से छोटी वेल्यू को माइनस तो ये जो मुझे लग रहा है ये चोटा लग रहा है और ये मुझे बड़ा लग रहा है तो नेट ए की वेल्यू जो होगी माइनस एकवल टू ई माइनस एक डेश करलो के माइनस एक तो मैथट सब को समझ में आ रहा है अब ये तो रहा पूचेंगे सर इस माइन पॉछ में इसने माइनस पांच को अट्रैक्ट किया, हां तो किया, पूछ कौन रहा है, लेकिन किसने किसको क्या किया, हमने तो यहां निकालना है, सारे वेक्टर वह रहा है, तो हमने यह प्लस बन रखा, इसके आज पर उसके चार्जिस ने जो भी इस पे ए लगाया, अमने अंसर आगया, इन्होंने अपस में क्या किया 5 मैंजस 5 तो पॉइट सुझ में आ रहे है, ठीक है, तो पॉइंट चार्जिस के लिए, ए समझ में आ रहे है कि कैसे निकले गा, फोर्स की तरह ही निकलेगा वैसे तो, ठीक, ओके, अब ये तो था एक टॉपिक, ठीक है, एक टॉ रादर हम इसके कुछ नुमेरिकल्स करेंगे और आप वोमक भी ट्राइ करो गजिए का इका उस वोमक के अंधर कुछ कॉंसेप्ट गे रहोगा मैं प्रैक्टिस भी रहा हूंगा इक लेगा अब ही नुमेरिकल्स के वूपर ये तो जस मेरे अपने एग्जाम्पल्स हैं न्सी NCRT गेजम्पल थोड़ नहीं है NCRT गेजम्पल की शीटों मैं आपको दी है और नेक्स ताइम तर कॉंटिनु करेंगे क्योंकि आज माले पास एक और वी टॉपिक है फोर्स के एक और शीट पेंडिंग है हमारी मैंने आज फोर्स से इसके शुरू नहीं किया फिर वही एक इस टॉपिक है वह है इलेक्रिक लाइन फोर्स या इलेक्टरिक फिल्ड लाइन गैरेंटीड एंसी अर्टी के अंदर एक कॉस्चन इसमें से आने है जबसे NCRT पेपर कंड़क्ट कर वा रहा है इसमें से जुगूर कॉस्चन दे रहा है तो इंपोर्टन है ठीक है यह लाइने है तो यह लाइन क्या है यह एलेक्रिक फिल्ड को रिप्रेजेंट करती है जैसे मालो यह दिवार पॉस्टिवली चाज़ और यह दिवार नेगिटिवली चाज़ और इस पूरे रूम में क्या होगा एलेक्रिक फिल्ड होगा कैसे आप किसी भी एक क्वाइट तो इसको इसकी बीच में रगें, वो चार्ज यहां कभे टिके का यह नहीं, यह तो इस दिवार पे चिपके जाएगा या उदर चगा जाएगा, डिमेंडिंग उसको कहा जाने, किस प्लेट के पास जाने है, ऐसी होगा, तो मानना पड़ेगा इस रूम में एलेक्रिक दिखतों कुछ राह नहीं, खली हवाई तो दिख रही है, तो मैं फिर आज के बाद क्या बोलूँगा, मैं आज की बाद यह बोलूँगा, कि अगर यह दिवार है, आपके सामने यह बॉल है, जो दो प्लेट्स हैं, पॉस्ट्ट्ट्यम नेगटिव, तो अगर मैं वहाँ पर क्या होगा रगे लेक्टरिक साथ अपों, यह को कि यह बड़ा है ऐसो बनाई गए ऊथाए इन एंक्टरिक लाइन चाहिएDैने ने साथ इन इलेक्टरिक Lines तो पेज है इसमें क्या दिख रहे है कुछ भी नहीं तो आपको समझाने के लिए कि देखो यहां पर अगर ऐसी लाइन करते हैं तो इसना मंतब एलेक्ट्रिक फील्ड है क्लिए रहे हैं तक है अब ऐसा नहीं है जिस बंदेने रूऔ कहा कि हम लाइन से ड्राओ करेंगे उलेक्ट्रिक फीश्ट लाइन बता उसकिन शाफ से चलना है पर इमेजिनेशन के भी रूल हैं, तुमने आपने सपने नहीं लेने हैं कि मैं ऐसे कर दूँ ऐसे कर दूँ अना, वो गयता है, मेरे हिसाब से चल ला है, तो electric lines of force के कुछ rules हैं, draw करने के, पुली physics में भी rules फॉलो करने हैं, जब आपने draw करने हैं, अपने मन मर्जी से draw नहीं करने हैं, तो क्या rules हैं, वो ये topic आपको बताते हैं, तो पहली चीज इसके अंदर, कि electric lines of force या field lines एक ही बात है, electric field lines या electric lines of force एक ही बात है, तो electric field lines, electric field को represent कर रहा है, define अगर किया जाए इसे, इसको अगर define किया जाए, कि क्या है electric lines of force, तो define ऐसी किया जाता है, कि electric lines of force में भी defined as the path, lines रास्ता शो करती हैं, रास्ता, तो रास्ते को क्या बोलते हैं, path, तो these lines are path, straight और curved, यह बिल्गु straight भी हो सकती है lines, और trady-medi भी हो सकती है, ठीक है, कैसी भी हो सकती है, such that, tangent to it, तो अगर मैं इन lines के ओपर को tangent draw करूंगा, at any point, इस line के किसी भी point के ओपर, जब मैं tangent draw करूंगा, it gives direction of electric field intensity at that point, तो उस point पर electric field intensity की direction वो tangent draw कर करके दिखाएगा, मैं गरेंटी के बोल सकता हूँ, अब कुछ ने समझ में आया, क्योंकि इस definition किसी को कुछ ने समझ में आया अच तक, ठीक, तो इस definition को तो पर फॉमलिटी एक पढ़ था, कुछ भी निया सके अंदर, मैं जब एक बार अपने ग्जांपल से समझाता हूँ, पर definition पढ़ता हू मैं थोड़ा बुदाब ही गया होगा हां टेंजन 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 ड्रोओ लेंगे, याद कर लिया अपने, मैं आपको दिखाता हूँ कि वह कहने की कोशिश कर के आरा है, यह देखो, सपोस करो आपके पास, प्लेट्स हैं यह, पॉस्टिव नेगटिव प्लेट्स ले ले पॉस्टिव नेग्टिव नेग्टिव प्लेट्स लेली और एलेक्ट्रिक लाइन अफ फोर्स को ड्रोओ करना है, तो एलेक्ट्रिक लाइन अफ फोर्स अगर ड्रोओ करनी है, तो यह मैंने ड्रोओ की एलेक्ट्रिक लाइन फोर्स, यह परी लेक्ट्रिक लाइन फोर्स है यह लो, यह रह, यह रह, ठीक है? यह इस इमाजिनरी है, अब पॉइंट क्या इसमें, आपको वोगे पर यह थाइकन दो पहले ही बना वगा था, इस दो निया बना के क्या हुआ पता तो है ही है, पॉइंट ही है, कि इस फील्ड में यह जो पेस है, इसमें क्या प्रेजन्ट ह फील्ड प्रेजन्ट है, इसमें एलेक्ट्रिक फील्ड प्रेजन्ट है, इलेक्ट्रिक फील्ड इंटेंसिटी का फॉर्मुला था क्या, फोर्स अपॉन टेस्ट चार्ज, क्यू नॉट, तो अगर ए का फॉर्मुला एफ डिवालिटेड बाई क्यू नॉट था, तो एफ का फॉर्मुला क्यू नोट इंटू की लगाना है तो इसका मतलब गया है आज की तखो अभी तक हम जब फोर्स निकालते थे किसी चार्ज पे तो कुलनम लोग को याज करते थे Q1 Q2 by R2 Q1 Q2 by R2 अब वो ताइम गया कंढ उन परोटार थे अब आपको वोचेगा वो गया देखो यहां अब मेरे दो दिवारी लगा धी कंड़क्टन अंड़जे प्लस-मिस चाल्च यहां पर फील्ड प्रेजेंट है तो उटिक है जहां मरजी यह consider कर लो, value क्या रहेगी? 10. तो क्या में यह बोल सकता हूँ कि इस space में field, electric field is uniform. Uniform electric field का मतलब हर point पर value will remain same. तो आज के बाद यह word बड़ा common है numericals में. Given uniform electric field. तो uniform electric field का मतलब constant electric field. दे दिया उसने 10. किस ने लगाया यह uniform electric field, दो दिवारू ने लगाया. पॉस्टिव ने लगाया होगा. वो कैसे लगाया होगा, वो हमने निकालना नहीं है. वो हमें point charge का तो निकालना आता है, बड़ी-बड़ी plates का तो हमें आता भी निकालना. तो वो आपको question में खुद देगा कि इन दिवारों की वज़े से इस space में electric field uniform है और हर जगापर 10 है. फिर वो question कहेगा कि मान लो आपके पास कोई charge है, ठीक है, मान लो आपके पास कोई charge है जो कि आपने उस charge को आपने उस charge को यहाँ पे रखा, कितना आपने charge लिया 5 कूलम का, तो वो यह पुछेगा 5 कूलम पे force लगेगी, क्यों लगेगी, क्योंकि electric field में present है, तो बोलो कितनी force लगेगी, तो आप क्या कोऊगे, आप कोऊगे सर यहाँ पर e की जो value है, वो मुझे कितनी given है, 10 newton पर पूलम given है, given है, इस point पर e का formula होता क्या है, force by q0, तो force का formula क्या होता है, q0 into e, तो q0 की value कितनी है, 5, e की value कितनी है, 10, तो आंसर क्या गया, 50 newton, दे को कूलम लो चाहिए ही नहीं, अगर मेरे को e पता है, और e में पड़ा हुआ चार्ज पता है, उस अर्च पे क्या force लगी, मैं कुछ भी नहीं कर रहा, q0 है, e है, multiply करो force आगई, तो पहला step clear है, force निकालने का एक और तरीका हमारे पास पता लग गया, बहुत news होता है, f is equal to qe formula, बड़ा famous formula है, f is equal to qe, पहला formula clear है, दूसरा, दूसरा, अब अगर मैं बात करूँ, इस चार्ज की direction क्या होगी, छोड़ देते हैं से, move करने दो, कहां जाएगा, राइट की लिफ्ट, राइट जाएगा, क्यों, चार्ज की नेचर के है, positive की negative, will be attracted towards, ठीक है, मांते वही बात, negative की तरफ जाएगा, यह ऐसे बोल प्लस ने प्लस को रिपल किया, माइनस ने रट्रैट किया, तो ultimately इस तरफ जाएगा, सही है यहां तक, कोई डावट इस में, तो अगर मैं चार्ज को यहां रख दूँ, अगर मैं इस चार्ज को यहां पे रख दूँ, तो डारेक्शन क्या होगी, फोर्स की, इस तरफ क्या यहां रख दूँ, तो इस तरफ यहां रख दूँ, इस तरफ यहां रख दूँ, इस तरफ, यहां रख दूँ, इस तरफ, सही है, put out इसमें, ओके, सिरफ इस डागरम को देखना, यह क्या है, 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 यह क् electric lines of force रास्ता है, इस रास्ते पे अगर मैंने कोई point लिया, उस point पे tangent ड्रॉ किया, तो वो tangent मुझे किसकी direction दे रहा है, force की, जो किस पे लगेगी, अगर मैंने कोई test charge लग दिया, उस पे force लगेगी, अचा जो direction F का होता है, वही direction E का भी तो होता है, अब द्वारा चले definition पे, electric lines of force पात है, रास्ता है, such that अगर कोई point लिया जाए इसके उपर, और tangent ड्रॉ की जाए इसके उपर, तो it will give direction of electric field intensity at that point. तो definition सम्याई कैसे बनी, कि आज के बाद अगर कोई भी electric lines of force गिवन है, और आप ने इस जो पर a tangent ड्रॉ कर दिया, तो वह आपको electric field की direction देगा ही देगा उस point के उपर. good out इसमे, definitions में आ रही है, कैसे बन रही है, मैंने numerical भी समझाया कि कैसे direction बनेगी इसमे, तो अब अगर मैं definition पे जाओं, it is defined as the path, मैंने अपना example straight line का लिया, electric lines of course straightly, पर जरूरी ही straight है, यह curve भी हो सकती है, जहाँ पर uniform electric field है हमां straight होती है, जहाँ नौन uniform है, जहाँ चेंज और यह direction और values, वहाँ पर यह curve हो जाती है, तो such that, tangent to it at any point, इस line के उपर अगर point लगए, tangent रो करें, gives direction of electric field intensity at that point, तो उस point पर वो क्या देगा, e की direction देगा, तो यह देखो, यह electric lines of force है, आपने एक चार्ज गिया, यह रा क्यू चार्ज, क्यू चार्ज पर आप इस, क्यू चार्ज रखा यहाँ पर, tangent रो किया इसके उपर, it will give direction of electric field intensity at that point, अगर आपकी electric lines of force ऐसी है, curve है, और आप यहाँ tangent लेते हैं इसके उपर, तो tangent तो पर tangent है न, curve के उपर ऐसे बनेगा, तो this will give electric field intensity at this point, अगर tangent यहाँ लेंगे, तो direction विल इस point पर tangent यहाँ लेंगे, तो इस point पर, तो जहाँ पर भी कोई भी line सीधी हो, और टेडी हो, और पेपर में गिवन हो यह सीधी हो, आपने ड्रॉ नहीं करने होती, आप यह न सोचेंगे मिल को draw करना, आपको नहीं draw करना, आपको lines हमेशा given होती है, तो जहाँ पर भी line given होगी, उसके उपर कोई भी point पर tangent पर tangent ट्रॉ करेंगे, तो it will give direction of electric field intensity at that, point E vector की direction पर लग जाएगी, को doubt इसमें, तो पहला rule क्लियर है, इस टाग्राम में E constant है, और मैंने आपको example लेके भी दिखाया, force experience by charge Q निकाल लें, इस पर कितनी force लगी, तो answer क्या होगा, E is equal to F by Q, F is equal to QE, जिस direction में force है, उस direction में E b होगा, मैंने numerically करके दिखाया आपको, ठीक है आँ तक, अब जिसमें E बनाया, उसने कुछ rules बनाये, जिसको properties बोलते है, electric lines of force, कि properties हैं क्या, इसको समझते हैं, बड़ी important है, इसमें से आएगा paper, properties, पहली property, बनाने माला ये कहता है, अपने मन से नहीं है, कि टेबल से निकाल के, chair में एंटर करवा दीए, बनगी electric field, अथरोडी में है, मैं ये लोजी electric field, ऐसे तो rule है, कहां से शुरू होगी, बनाने माला पहला rule कहता है, ये electric lines of force, हमेशा positive charge से ही शुरू होगी, और कहां end होगी, negative charge पे end होगी, तो पहली property, electric lines of force, always starts from positive charge, and ends at negative charge, पहला rule clear है, negative से positive air हो नहीं जाएगा, positive से negative जाएगा, तो electric lines of force, comes out of positive charge, and ends into the negative charge, तो positive से start होगी है, देख रहे हो, negative में end होगी है, देख रहे हो, आपको होगी सर, अगर माल लो मेरे पास, charge है ही positive, मेरे पास negative charge, तो माल लो है ही नहीं, मेरे पास सिर्फ positive charge है बस, तो positive charge से start करें, करो start, तो lines कहां से start हो रही है, positive से, तो बो student कहता है, यार end कहां करूँ, क्योंकि आपने बोला था, ये end कहां परोगी at, negative charge, पर मेरे को तो इस board पे negative दीखी नहीं नहीं, तो ये end कहां करूँ, तो तू ये माल ले भी negative charge दुनिया में कहीं तो होगा, हाँ कहां तो होगा, कहां होगा, वो तकहता हूँ इस पेसे बहुत दूर है, बहुत दूर को क्या बोलते हैं फिसिक्स में, इंफिनिटी, तो आपने लिख देना भी infinity, होता होगा, जहां होता होगा, बस जाती रहेंगी infinite set lines, अब में पाद नहीं है, तो मैं भी क्या करूँ, infinite distance पे चली जाएगी, तो point समझ में आ रहे हैं, कि अगर single charge गिमन होगा, तो lines कैसे टॉ करनी है, ऐसी अगर सिर्फ negative charge होगा, तो lines एंटर करवाद हो बस इसमें से, आपको किसर आ कहां से रही है, positive तो है, अरे दुनिया में तहीं तो positive होगा, वहां से चलती है, यहां पर आ रही है, तो point समझ में आ रहे है, हाँ अगर positive negative दोनों charges गिवन होगे, फिर कोई tension नहीं, positive से शुरू करो, negative पे end कर दो, फिर समय में आ रहा है न, कि positive से शुरू होगे कहां पर आ रही है, वो negative पे end करेंगे, clear है यहां तक, तो पहली property clear है, positive तो negative आ लिए, next, देखो positive से start हो रही है, negative पे आ रही है, यह positive positive है, positive में start हो रही है, end infinity, start हो रही है, end infinity, clear है आतल, जैसे यह रहा, positive से start, negative end, positive से start, positive से start, right, आप मुझे कीज बताओ, इसमें, अगर suppose करो, आपके पास, यह point है, चलो माल लेते हैं, चार दुनों में पराबर है, पराबर है, positive है दुनों, और यहां फिल्ड ही फिल्ड है, मैं यहां बना देता हूँ, कोई बात ने, देखो, देखो, माल लो, आपके पास एक positive charge, एक positive charge, एक positive charge, ठीक, यह तो मानते हो ना, कि लाइन्स ही लाइन्स हैं, जो यहां से बाहर निकलेंगी, जितनी मर्ची लाइन्स हो, इन्फाइन्ट लाइन्स हो, ठीक है, मेरा एक व्वेस्टन है इसमें, कि सपोस, इनके मिड़ पॉइंट पर, मिड़ पॉइंट पर मतलब दोनों में at a distance of R, एक निकालो, एक निकालो, जहां एक निकालने, वहां चार्ज प्लस, बान, कौन लगाएगा ए, यह भी लगाएगा, और यह भी लगाएगा, तो यह प्लस चार्ज, यह जो प्लस चार्ज है, यह इस प्लस बन को क्या तरेगा, रिपल, और यह प्लस चार्ज भी, इसे क्या तरेगा, रिपल, जिदनी, यहां पर यह क्यो प्लस बन पर E क्या लगाएगा, 1 बाए 4 पाई एप्सलेद, नॉट Q ऐए आड स्क्वेर, और यह Q charge भी क्या लगाएगा, 1 by 4 pi epsilon, not q by r square. दोनों मेक्टर ओपोजिट हैं, तो net E क्या आगया, 0. अरे कमाल हो गया, दो-दो चार्जिव पढ़े हैं, आमने सामने दो-दो चार्जिव और एलेक्ट्रिक फील्ड लगा रहे हैं हर जगा. तो उन उस इलेक्ट्रिक फील्ड के अंदर एक ऐसा point आ गया, जहां पर हर जगा इलेक्ट्रिक फील्ड है, पर उस point पर इलेक्ट्रिक फील्ड net क्या आ रहे हैं, 0. क्योंकि दोनों field आपस में इक दूसरे को क्या कर रहे हैं, cancer. समझ में आ रहा है या तक point? तो जबकि वही बात होगी कि field तो पूरे रूम में ही है, पर फिर भी पूरे रूम में इतना field होने की बावजूद भी एक point ऐसा डूड़ दिया, जहां पर net field के आ गया 0, उस point का नाम होगा neutral point. तो neutral point वो point है, जहां पर net E क्या हो जाता है? 0. तो आपको कहें, इसका मतलब यह महनें, कि आज के वाद अगर यह क्यू चार्ज है और यह field है, तो अगर मैं यहां यहां पूछूँ जो कि 0 वात है, क्या यह neutral point है? यह neutral point नहीं है, यहां तो net E है 0, यहां तो field है यह नहीं. neutral point इसी electric field के अंदर कोई ऐसा point आएगा, जहां पर field तो present होगा, पर फिर भी E 0 हो जाएगा, क्यों कहीं नहीं, दो वेक्टर आपस में क्या कर गए, cancel. उस point को, जो field में exist करता है, पर फिर भी वाह पर field क्या आता है 0, उसको क्या बोलते है? neutral point. क्या यह point क्लियर है यहां तक? अजेती क्लियर है? नहीं सिया, जोडी सियाल. खिक है? तो neutral point क्लियर है यहां तक? तो यह तर्म अगर यूज हो तो पता होना चाहिए कि कैसे यूज करनी है? तो यह हो गया, tangent to field line, किसी भी tangent line के ओपर tangent draw करेंगे, it will give direction of electric field E vector at that point. Tangent E vector, tangent E vector. तो यहां पर tangent draw किया, तो यह E vector यहां हैगा. यहां tangent draw किया, E vector यहां हैगा. Field lines never intersect each other. दो lines कभी भी intersect नहीं करती वापस में. ऐसा क्यों? वो कहता है कि इस case में, दो lines इसलिए intersect नहीं करती, क्योंकि मान लेते हैं एक मिनिट के लिए कि वो चलो intersect करती हैं. चलो यह मानते हैं कि lines आपस में intersect करती हैं. ठीक है? यह देखो, यह एक line नहीं आ जा रही है, और दूसरी line नहीं आ जा रही है. कर गई intersect माल लो. अब अगर यह intersect कर गई ना, तो एक point बताओ कि यह common point है. इस common point के उपर, यह point इसका भी है, यह point इसका भी है. अगर मैं tangent draw करूँगा, तो इस direction आ जाएगी electric field की इस तरफ. और अगर मैं इस line को लेके tangent draw करूँगा, तो यहाँ पर direction आ जाएगी electric field की, और यह कैसे हो सकता है? एक point पर दो directions हो ही नहीं सकती. मतलब electric field की, electric field is a vector, electric field is a vector, तो यह तो direction इस तरफ होगी, यह direction इस तरफ होगी. तो एक point पर घड़े होगी यह नहीं सकता ना कि, उधर भी electric field है, उधर भी electric field है, वेक्टर की तो एक ही direction होगी, दो direction नहीं सकती. इसलिए यह कभी भी lines आपस में इंटरसेट नहीं करती, नहीं तो common point पर दो directions आ सकती है, electric field की जो की गलत है, clear रहे हैं तर? तो यह इसकी एक property है, next है, electric lines of force are always normal to the surface of conductor, जब यह start होती है न, जैसे यह positive से start होई, जब यह start होती है, जैसे मालनो positive से start होई, तो उस case में यह starting point पर 90 degrees पर ही start होऊँगी, यह 90 degrees पर start होई, यह 90 degrees पर start होऊँगी, एसे, 90 पर start होऊगी, और एंड झब ये होती हैं तो एंड भी आपर था निह दो फो टेक्वे अन्टि पे ये एंड होती है एट निह हो कि यह नियोंगा कि ये पोस्ट ktoś बॉड़ी एidar यह जों कुछ भी कुछ भी है लो, किसी भी एंगल पर एंटर कर रही है यह नहीं होएगा, हब हमें जाहेगी, एंटर नाइंटी पर करेगी, स्टार्ट भी नाइंटी पर होगी, क्लिर है यहां तक, तो इसका नेक्स्ट तूल है ही है, तो अब्जेक्टिव कोश्टिव की शीट अएगी, जिसमें कुछ ऐसे अटर्टे से डियागराम इंटी पर स्टार्ट और एंटी पर एंटी पर नहीं होगी, तो पूछेगा क्या यह राइट है यह रॉँग है, तो रॉँग है, नाइंटी दी में इसा राइट है, क्लियर है यह यह रॉपृूटी भी क्लियर है, नेक्स्ट है, और लेक्रिक कॉएट राइटब ऑफ फौर्स नेर मषynn कलोस्ट्स लूप्स, पॉजिटिव से स्ब एंटी है, नेटिव भी खटम होती है, तो प्लोस की बनाना, यह सर्कल कैसे बनाएगा, positive negative एक point पर रखोगे तो ऐसी cancellation हो जाएगी positive negative एक point पर रखो cancel हो गया तो line कैसे बनेगी तो इसलिए ये positive अलग होगा negative अलग होगा complete circular lines electric lines of force कभी भी exist नहीं करते circular lines कभी नहीं मिलेंगी क्योंकि इनको कहा से start होने positive से, कहा end होने negative पे, circle कब बनेगा जब positive से start होगे उसी charge पे end होगी ऐसा तो होता ही नहीं है negative charge कैसी exist करेगा तो इसलिए close loop अभी भी नहीं बनाते in charge free region मालोई सुदू ये charge free region है room जहां कोई charges नहीं है electric field lines can be taken to be continuous curve without any breaks मतलब कि अगर आपके पास कोई suppose करो electric lines of force है जैसे ही है positive है positive plate है ये negative plate है तो electric lines of force यहां से start होगी negative पे 90 degree पे end होगी ऐसा नहीं होगा ये break लगा गई फिर ये start होगी ये break नहीं लगेगी positive से start होगी negative पर end होगी continuous बनेगी break नहीं लगेगी इसमें तो इसलिए ये क्या मानी जाती है continuous curves ये भी clear रहा था कि continuous curves का मतलब किया इसमें and number of lines originating or terminating on a charge इस proportional to magnitude of the charge अगर कोई strong charge है चार्ज बढ़ा है उसमें से जाला लाइन निकलेंगी अगर charge weak है छोटा सा charge है तो उसमें कम लाइन निकलेंगी या एंटर करेंगी जैसे मान लो question है कि आपको मैंने कहा कि suppose charge है कितना 10 कूलम का charge है एक बाड़ी पे 2 कूलम का charge है तो 10 कूलम में से आप number of lines जादा निकालेंगे 2 कूलम से कम निकालेंगे जितनी जादा number of lines होती है ना इसका मतलब field उतना ही strong है और strong field के लिए strong charge चाहिए charge weak है तो line है भी जादा निकलेंगे charge strong है तो lines भी जादा निकलेंगे तो अजर ये शोर करती है कि कौनसा charge strong है कौनसा weak है या कहा field strong है कहा field weak है तो ये property क्लियर है का मतलब निकलेंगे तो यह जादा अटक फितनी निकलेंगे तो फितनी निकल इसमे ठीक थीज़ेधे होगी देगे लिलेभिन पर्कों अटेता है अब प्रॉप्रित है ना अब प्रॉप्रॉट्टी रूप्रोपोस्ट्टेंगे किनी नीद आ रही है, तो ज्यादा नीद आ रही है, तो नंबरों कोश्चिन ज्यादा रहोने चाहिए, ठीक, तो पॉइंट समझ में आ रहा है यहां तक, यहां पर यहां पर spacing tight है पास है यहां पर spacing दूर है तो यहां field weak होगा यहां पर field strong होगा तो जितनी tight होगी lines field strong है जिती दूर-दूर होगी field weak है तो point समझ में आ रहे है और uniform field का मतलब lines की बीच में spacing हमेशा क्या रहेगी तो यहांने की e की value constant है अगर 10 है तो हर जगा पर 10 ही रहेगी तो point समझ में आ रहे है यह rule समझ में आ रहे हैं सबको कोई doubt इसमें ना ना वो क्या करेंगे वो अभी तो tension आ ले तो यह काम करते हैं एक sheet दिए बैने आपको अभी कौन सा कौन सा यह बना यहां पर spacing टाइट है ना पास है तो यहां field strong है यहां दूर दूर है तो field weak है यह है इसका मतलब एक काम करते हैं objective sheet number 5 लो पासफ मिनिट लो और करो दो solve objective sheet number 5 करो solve यहां जो यहां है यहां वहां करती है यहां झाल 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 झाल